दोस्तों, freelancer सीरीज की कहानी कुछ हद तक the Kerala story movie से मेल खाती है। फर्क सिर्फ इतना है कि केरला मूवी में केवल हिंदू लड़कियों को टारगेट करके दिखाया गया था, लेकिन इस सीरीज में मुस्लिम लड़की को भी बाहर ले जाते हुए दिखाया गया है। दोस्तों, ये सीरीज मुझे कैसी लगी, आपको इसे देखना चाहिए या नहीं, लोकेशन कैसी है, डायलॉग कैसे हैं, बताऊंगा सभी कुछ। आप देखते रहिए Bollywood Angle को। दोस्तों, ISI के बारे में बहुत कुछ ऐसा है जिसकी जानकारी आपको हिलाकर रख देगी, यानी इस सीरीज में आपको बहुत कुछ नया देखने को मिलने वाला है। इसकी कहानी में आलिया नाम की एक लड़की को दिखाया गया है जो पढ़ाई के लिए सिंगापुर जाती है और वहीं उसे मोहसिन नाम के लड़के से प्यार हो जाता है और बाद में वो ASI का एजेंट निकलता है। अब इसी आलिया नाम की लड़की को वापस लाने के लिए इस सीरीज में जद्दोजहद दिखाई गई है। अब आलिया वापस आ पाती है या नहीं, वो इस जाल में कैसे फंसी, इसी की कहानी आज मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों, इस सीरीज की कहानी में कई और भी पहलू हैं, लेकिन जो आलिया है उसी को इसमें फोकस किया गया है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, इस सीरीज की कहानी की शुरुआत में आलिया खान नाम की एक लड़की आतंकवादियों से डरकर भाग रही होती है, लेकिन ये लोग भी इसका पागल कुत्तों की तरह पीछा कर रहे होते हैं और अचानक से आलिया खान एक गाड़ी से टकरा जाती है। अब ये लोग इसके पीछे क्यों लगे हुए थे, आलिया खान बच गई या मर गई, या वो लोग इससे क्या चाहते थे, उसके लिए आपको इस कहानी को पूरा सुनना होगा। तो दोस्तों, अब कहानी को अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में दिखाया जाता है, जहां तालिबान के आतंकवादियों ने उन पर हमला कर दिया है, क्योंकि तालिबान अफगानिस्तान में अपना कब्जा करना चाहता था और इस वजह से काबुल के लोग अपनी जान बचाने के चक्कर में हजारों की संख्या में अपना देश छोड़कर भाग रहे थे। और इसके बाद यहाँ से 524 किलोमीटर की दूरी पर तजाकिस्तान के बारे में दिखाया जाता है। यहाँ पर कुछ एजेंट किसी सीक्रेट मिशन के बारे में बात कर रहे होते हैं और इस मिशन में अविनाश भी शामिल था और यही इस सीरीज का हीरो है और इसे लोग फ्रीलांसर के नाम से जानते हैं। वास्तव में अविनाश एक खुफिया एजेंट है। अब दोस्तों, इन लोगों का क्या मिशन है उसके बारे में बताता हूँ। 3 दिन पहले अविनाश एक शैलोंग नाम के आदमी से मिला था, जो उसे एक आतंकवादी बहरूज हुसैनी की फोटो देता है। बहरूज हुसैनी वो आदमी है जिसने एक ही दिन में असेंबली के 4 लोगों को अलग अलग देशों में मरवा दिया था। यानी अब अविनाश और उसकी टीम का यही मिशन है कि बहरूज हुसैनी को ढूंढकर उसे खत्म किया जाए और इस काम के लिए अविनाश को अच्छा खासा पैसा भी दिया जाता है। लेकिन इस काम के लिए अविनाश अपने सर आरिफ खान से पूछकर ही इस मिशन के लिए हाँ करता है, जो उस समय कॉल पर था। अब बहरूज हुसैनी को दिखाया जाता है जो पहले से ही यूएस मिलिट्री की देखरेख में था। फिलहाल ये काबुल देश के किसी शहर में है, जो जल्द ही यहाँ से भागने का प्लान बना रहा था। इसके बाद अपने मिशन को अंजाम देने के लिए अविनाश अपनी टीम के लोगों से मिलता है, जिसमें अलग अलग देशों के बेहतरीन ऑफिसर थे और हेलीकॉप्टर से सीधा काबुल में पहुंच जाते हैं। और ये लोग यहाँ पर पहुंचते ही बहरोज हुसैनी की सिक्योरिटी के एक एक बंदे को मार देते हैं और आखिर में बहरोज हुसैनी को भी गोली मार दी जाती है। और इस तरह ये टीम अपना काम खत्म करके वापस चली आती है। इसके बाद खुफिया मेल के जरिए अविनाश को एक कॉन्ट्रैक्ट मिलता है, जिसमें लिखा होता है कि ये एक सुसाइड की तरह लगना चाहिए, जिसके लिए काफी अच्छी रकम भी उसमें मेंशन की गई थी। इसके बाद अविनाश अपनी पत्नी से मिलने के लिए जाता है, जिसका मानसिक संतुलन थोड़ा सा गड़बड़ है और इसीलिए वो इलाज के लिए किसी सेंटर में होती है। लेकिन जब वो अपनी पत्नी से मिलता है तो अविनाश की जॉब को लेकर थोड़ी बहस होती है क्योंकि अविनाश उसे ज्यादा समय नहीं दे पाता था। इसके बाद एंट्री होती है इनायत खान की, जो इस समय मुंबई में है और इनायत खान अविनाश का दोस्त भी है, जो कार में बैठे हुए फोन पर सबीना से कहता है कि उनकी बेटी आलिया जल्द ही मिल जाएगी। दोस्तों, आलिया वही लड़की है जिसके बारे में मैंने आपको शुरू में ही बताया था, जो आतंकवादियों से पीछा छुड़ाने के चक्कर में एक गाड़ी से टकरा गई थी। तो फिलहाल अब इनायत खान असेंबली की तरफ बढ़ते हुए चेकिंग पोस्ट को तोड़ देता है, जिससे वहां पर हड़कंप मच जाता है और फिर इनायत खान अपनी गन निकाल लेता है, जिस वजह से इनायत खान वहीं पर मारा जाता है। और जब छानबीन होती है तो पता चलता है कि इनायत खान की गन में एक भी गोली नहीं थी और न ही गाड़ी में कोई विस्फोटक सामान मिला था। फिर इनायत खान ने ऐसा क्यों किया? इसके बाद अविनाश भी अपनी पत्नी को इलाज के लिए छोड़कर चला जाता है और फिर अविनाश को इनायत खान की खबर के बारे में पता चल जाता है, जिसे देखकर अविनाश अपने बीते दिनों के बारे में सोचने लगता है, जहां पर ये दोनों किसी मिशन पर गए हुए थे और इसी दौरान इनायत खान ने अविनाश की जान बचाई थी। तो आगे के बारे में सोचते हुए इनायत खान अविनाश से ये वादा लेता है कि अगर वो इस दुनिया में नहीं रहेगा तो अविनाश ही आलिया और उसकी बीवी शबीना का ख्याल रखेगा। अब कहानी वापस से अविनाश पर आती है, जो मुंबई में आ चुका है इनायत खान को श्रद्धांजलि देने के लिए, और उसी समय उसके सर आरिफ खान का फोन आता है, जो बताता है कि इनायत खान की मौत की वजह आलिया खान की शादी से जुड़ी हो सकती है। और इसी वजह से अविनाश इनायत खान की बीवी शबाना से मिलता है, जो बताती है कि आलिया ग्रेजुएशन के लिए सिंगापुर में गई थी, जहां उसे मोहसिन फजल नाम के लड़के से प्यार हो गया था और मोहसिन एक अच्छे बड़े परिवार का लड़का था, इसीलिए किसी को भी आलिया की शादी से कोई ऐतराज नहीं था, तो हमने उसकी शादी करा दी। और उसके कुछ दिन बाद ही आलिया मोहसिन और उसकी फैमिली के साथ दुबई जाने के लिए निकल गई, लेकिन बाद में आलिया ने बताया कि वो इस्तानबुल गए हैं और इसके बाद आलिया का फोन बंद हो गया, जिस वजह से आलिया के पिता यानी इनायत खान को चिंता होने लगी और आलिया से बात करने के लिए उन्होंने आलिया के सभी सोशल मीडिया पर भी बात करनी चाहिए, पर सब कुछ बंद हो चुका था। इसलिए अब इनायत खान ने अपनी टीम के लोगों से भी बात की, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। इसीलिए अब इनायत खान एक मंत्री से भी मिलता है, मगर वहां से भी निराशा ही हाथ लगी थी। और फिर कल ही उन्होंने मुझसे बात करने के बाद इतना बड़ा कदम उठाया, यानी इनायत खान ने अपने आप को मारकर अविनाश का ध्यान अपनी ओर खींचना चाहा था। अब आलिया को खोजने के लिए अविनाश अपना काम शुरू कर देता है और सबसे पहले मुंबई में उसी जगह पहुंचता है जहां पर मोहसिन के घर वाले यानी फजल की फैमिली रहा करती थी। और यहां पर अविनाश को एक औरत बताती है कि फरहत खाला नाम की कोई औरत है जिसके फजल फैमिली में अच्छे संबंध हैं और वह अक्सर दावतें करती रहती हैं और फजल परिवार के हर सदस्य के साथ उसका कोई ना कोई कनेक्शन निकल ही आता था। इसलिए अब अविनाश फरहत खाला के घर पहुंच जाता है और खाला समझ जाती है कि अविनाश एक पुलिस वाला है, इसलिए उसे बताना ही पड़ता है। जिसमें अब दिखाया जाता है कि फरहत खाला ने ही फजल फैमिली का ब्रेन वॉश किया था और उसकी फैमिली को मरने के बाद जन्नत और इस जिंदगी के मकसद के बारे में अनशंट बताकर उन्हें अपने बताए गए रास्ते पर चलने के लिए मजबूर कर देती है। अब अविनाश उससे पूछता है कि आप कौन सी शिक्षा के लिए उन्हें भर्ती करते हो। इस बात पर फरहत खाला बिगड़ जाती है और कहती है कि दावत देना कोई जुर्म नहीं, कोई इंसान अपनी मर्जी से जाता है तो इसमें भला मैं क्या कर सकती हूँ। तो इस तरह अविनाश वहाँ से खाली हाथ ही लौट आता है। इसके बाद अविनाश अपने सर आरिफ से मिलता है, जो बताता है कि इस फरहत खाला ने फजल परिवार के सभी मेंबर का ब्रेन वॉश किया है, लेकिन आलिया को किसी ने कुछ भी नहीं बताया क्योंकि वो इनायत खान यानी एक पुलिस वाले की बेटी जो थी, इसीलिए वो उसे चुपके से वहां ले गए। अब आरिफ आगे बताता है कि ये लोग मलेशिया जाने वाले थे, मगर एयरपोर्ट पर ये कहानी चेंज होती है, जहाँ पर हम देखते हैं कि मोहसिन का भैया खालिद दुबई ले जाने की बजाय उन्हें इस्तानबुल ले जाने का सरप्राइज देता है। वास्तव में इस बारे में आलिया को छोड़कर बाकी सबको पता था कि आगे क्या होने वाला है। बस ये लोग आलिया के सामने अभी अनजान बनने की नौटंकी कर रहे थे ताकि वो जाने से मना ना कर पाए। अब अविनाश आरिफ से पूछता है कि ये लोग इस्तानबुल ही क्यों गए, तो आरिफ बताता है कि इस्तानबुल ISI का सबसे कुख्यात इलाका है सीरिया जाने के लिए। और इसके बाद जब आलिया पेमेंट के लिए अपना कार्ड यूज करती है तो मोहसिन उसे इस बहाने से ले लेता है कि इन सबसे फालतू के चार्ज लगते हैं, इसलिए मोहसिन कैश में पेमेंट देता है और बाद में उनका फोन भी ले लेता है। कमाल की बात तो ये थी कि आलिया इनमें से एक भी बार किसी पर भी शक नहीं करती कि ये सब चल क्या रहा है। लेकिन एक फोन आलिया के बैग में अभी भी मौजूद था और वो उसे भी मोहसिन को देना चाहती थी, लेकिन तब तक वो जा चुका था। इसके बाद ISI का कमांडर उन्हें सीरिया बुला लेता है। अब यहाँ पर दिखाया जाता है कि सीरिया में जाने वाली आलिया कोई पहली लड़की नहीं थी, बल्कि वहाँ पर इससे पहले भी और आज भी बहुत सी अनजान औरतों को वहाँ पर भेजा जा रहा है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर इतनी औरतों को बुलाकर ISI क्या करता होगा। वास्तव में इन लोगों की ये सोच होती है कि किसी भी तरह से पूरे वर्ल्ड में इनका ही परचम लहराया जाए और हर देश में इस्लाम ही माना जाए और हर देश में इस्लाम को ही माना जाए, ताकि ये सब पर अपनी हुकूमत कर सकें। और औरतों को ले जाने का कारण ये है कि इनसे जो भी औलादें पैदा होती हैं उनको भी इस काम में लगा दिया जाता है और जो औरतें इस काम के लिए मना कर देती हैं उनको इनकी हवस पूरा करने के लिए रखा जाता है। अगर आपने केरला स्टोरी मूवी को देखा है तब आप मेरी बात को समझ गए होंगे। खैर, इसके बाद मोहसिन आलिया को बताता है कि वो ISI के साथ मिलकर इस्लामिक स्टेट सीरिया को वापस लेना चाहते हैं, यानी वो एक खिलाफत लड़ाई लड़ रहे हैं। ये सब सुनने के बाद आलिया जान चुकी थी कि वो बुरी तरह से फंस चुकी है और पहला एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। अब अगले भाग में आलिया फजल की फैमिली को छोड़कर भागने का प्लान बनाती है। अब एक तरफ आलिया भाग रही है और दूसरी तरफ मोहसिन आलिया को ढूंढते हुए घर में घुसा चला आता है और खिड़की देखकर वो समझ जाता है कि आलिया भाग चुकी है, इसलिए अब वो अपने लोगों के साथ आलिया का पीछा करता है और कहानी वहीं पर आ जाती है जिसे हमने शुरू में देखा था कि भागते हुए आलिया किसी गाड़ी से टकरा जाती है। और अब दिखाया जाता है कि जिस गाड़ी से वो टकराई थी वो गाड़ी किसी और की नहीं बल्कि मोहसिन की ही थी। अब मोहसिन ने उसके साथ क्या किया ये जानने से पहले आप सुनिए कि इस कहानी में आलिया को ही क्यों टारगेट किया गया, इसके बारे में जानना जरूरी है। दरअसल ये बात 7 साल पहले की है जिसमें अविनाश और आलिया का बाप यानी इनायत खान को दिखाया जाता है, जहां पर वो दोनों किसी लड़की को रिहा करने के लिए एक होटल में जबरदस्ती चले जाते हैं। दरअसल इस लड़की को होम मिनिस्टर के साले ने ही जबरदस्ती बंद किया था अब होटल का मैनेजर उस लड़की को छुड़ाने के लिए बार बार इन्हें मना करता है, लेकिन वो नहीं मानते और लड़की को छुड़ा देते हैं। अब होम मिनिस्टर का साला थाने में ही आकर इनायत खान से बकवास करने लगता है और उस लड़की को वापस मांगता है, लेकिन अनशंट बोलने की वजह से अविनाश उसे जोरदार जड़ देता है। फिर क्या था, इन दोनों का सीनियर होम मिनिस्टर से माफी मांगने के लिए कहता है, नहीं तो इन दोनों की नौकरी चली जाती। अब इन दोनों के माफी मांगने पर भी होम मिनिस्टर को तसल्ली नहीं होती और वो कहता है कि असेंबली के सामने माफी मांगनी पड़ेगी, जिससे इनकी नौकरी तो जाएगी ही, साथ में इज्जत भी। इसलिए जब होम मिनिस्टर नहीं मानता तो अविनाश होम मिनिस्टर और उसके साले दोनों को गर्मा गर्म थप्पड़ मारकर वहां से चला आता है। इसके बाद होम मिनिस्टर ने क्या किया वो अभी नहीं दिखाया जाता, इसलिए अब वर्तमान की कहानी को दिखाया जाता है, जिसमें अविनाश अपने सर आरिफ से मिलता है और दूसरी तरफ रघुवेंद्र जो एक आईबी ऑफिसर है, जो किसी मीटिंग में इनायत खान की मौत के बारे में बात करता है कि उसे इनायत खान की मौत पर शक है, क्योंकि रघुवेंद्र को इनायत खान की बेटी के गायब होने की पूरी जानकारी मिल चुकी थी, इसलिए इनायत खान ने किसी को बताने के लिए खुद को मारा है। और अब तक फजल की पूरी फैमिली सीरिया में पहुंच चुकी थी, जिसमें आलिया भी शामिल थी, क्योंकि गाड़ी से टकराने के बाद मोहसिन उसे फिर से अपने साथ ले आया था। अब यहाँ पर लड़कियों को अलग और आदमियों को अलग अलग रखा जाता है। फिर उनके सिम कार्ड और सभी सोशल मीडिया के अकाउंट, यहाँ तक कि उनके सगे संबंधी की डिटेल भी फजल फैमिली उनको दे देती है। इधर आरिफ अविनाश को बता रहा था कि आखिर ये लोग आईएसआई को ज्वाइन क्यों करते हैं, जिसके लिए आरिफ कई उदाहरण देता है। पहला, आईएसआई हर देश को इस्लामिक कंट्री बनाना चाहता है, जिसके लिए उन्हें फंडिंग भी होती रहती है, यानी उन्हें भरपूर सपोर्ट मिलता है। दूसरा, इनके हौसले इसलिए बढ़ गए हैं क्योंकि इन्हें फौज किसी एक जगह से खड़ी नहीं करनी पड़ती, कोई भी कहीं से भी फौज को लेकर लड़ने के लिए आ सकता है। तीसरा, हद से ज़्यादा आबादी बेरोजगार है और गुमराह भी। इसके बाद आरिफ खानसा के बारे में बताता है कि ये यहाँ की मोलरिटी पुलिस की ब्रिगेड है जो बिना हिजाब वाली औरत की चमड़ी निकाल देती है। इसके बाद आरिफ मकबूल के बारे में बताता है जो आईएसआई का कमांडर है। ये आदमी ब्रेन वॉश किए गए लोगों से अपना काम करवाता है और मकबूल ही मोहसिन को जंग के लिए काम देता है और मोहसिन के भाई को पायलट का काम दे दिया जाता है। अब आरिफ अविनाश को बताता है कि अब आलिया को सीरिया से निकालना इम्पॉसिबल लग रहा है, लेकिन मैं जानता हूं कि तुम उसे निकालने की भरपूर कोशिश करोगे। इधर रघुवेंद्र और जानकारी के लिए इनायत की बीवी यानी शबाना से मिलता है। शबाना उसे कुछ नहीं बताती, क्योंकि जब इनायत खान जिंदा था तब इन्हीं लोगों ने उसका साथ नहीं दिया था। इसके बाद रघुवेंद्र अपनी टीम के एक आदमी मात्रे को इनायत की पूरी डिटेल निकालने के लिए कहता है, जैसे कि व्हाट्सएप चैट, वो किस किस से मिलता है वगैरह वगैरह। इसके बाद आलिया अपने पति मोहसिन को समझाती है कि ये हमारा इस्लाम नहीं है, हम वापस इंडिया चलते हैं, लेकिन मोहसिन उसे एक थप्पड़ जड़ देता है। अब आलिया समझ चुकी थी कि यहाँ उसकी कोई सुनने वाला नहीं है, इसीलिए वो रात में ही चुपके से उसी फोन से अपने पापा के नंबर पर मैसेज भेज देती है जो पहले से ही उसके बैग में रखा रह गया था। आलिया मैसेज में लिखती है कि मोहसिन मुझे धोखे से सीरिया में ले आया है, मुझे यहाँ से निकालो, क्योंकि अब तक आलिया ये नहीं जानती थी कि उसके पिता इनायत खान मर चुके हैं।
और उन मैसेज को आलिया की मां शबाना पढ़ लेती है और फिर शबाना इन मैसेज के बारे में अविनाश को बता देती है। इसके बाद फरहत खाला डार्क वेब के जरिए फजल की डिटेल को आईएसआई को भेज देती है और इधर शबाना अविनाश से आलिया के मैसेज के बारे में बात करती है। अब आलिया की सेफ्टी के लिए अविनाश कहता है कि आप अपना नंबर बदल लो और आलिया से उसी नंबर पर बात करना, और जहां पर भी आलिया है वो वहां की फोटो खींचकर हमें भेजे और उसे ये मत बताना कि उसका बाप यानी इनायत खान मर चुका है, वरना वो टूट जाएगी। और जब अविनाश शबाना के घर से निकलता है तो दबे अपने साथ कई और लोगों को लेकर आता है अविनाश को मारने के लिए, लेकिन अविनाश उन सब पर भारी पड़ जाता है और उनकी धुनाई करके वहां से निकल जाता है। अब शबाना अपनी बेटी को मैसेज भेजती है कि अविनाश अंकल तुम्हें वहां से जल्द ही निकाल लेंगे और जहां पर तुम हो वहां की फोटो भेजो। अभी तक आलिया ये सोच रही थी कि उसके पापा अभी भी जिंदा हैं और उसी समय आलिया का पति यानी मोहसिन दरवाजा पीटने लगता है और पूछता है कि तुम अंदर इतनी देर से क्या कर रही हो। तब वो झूठ बोल देती है कि वो फ्रेश हो रही थी, लेकिन मोहसिन को आलिया पर थोड़ा शक हो जाता है, मगर उसे ढूंढने पर वहां कुछ नहीं मिलता। अब यहाँ पर थोड़ा सा अविनाश के बारे में दिखाया जाता है जो नौकरी से निकाल देने के बाद हर रोज शराब पीता है और इस वजह से अविनाश की पत्नी उसे छोड़कर वो अपने बच्चे को लेकर चल देती है। और जब वो चलने के लिए गाड़ी निकाल रही होती है तो उसके बच्चे का पहले से ही खिलौना गिर जाता है और गाड़ी के पीछे वाले गेट से बच्चा जब अपना खिलौना लेने जाता है तो वो गलती से गाड़ी अपने बच्चे पर ही चढ़ा देती है, जिससे वो वहीं पर मर जाता है। और शायद इसी घटना की वजह से उसका दिमागी संतुलन बिगड़ गया था, जिसका फिलहाल इलाज चल रहा था। अब हम देखते हैं कि मात्रे रघुवेंद्र के पास आता है, जो अविनाश की वीडियो दिखाते हुए कहता है कि ये शबाना से मिलने रात 2 बजे आया था और उस रात दबे के साथ हुई लड़ाई के बारे में भी बताता है। इसीलिए अब रघुवेंद्र दबे और अविनाश के पीछे जानकारी पाने के लिए एक एक आदमी को लगा देता है। अब अविनाश अपनी पत्नी से मिलने के लिए सेंटर पर आता है और उसे ज़्यादा परेशानी ना हो इसलिए उससे कहता है कि आलिया का लंदन में किसी कॉलेज में एडमिशन कराना है, इसलिए मुझे जाना होगा, और उसके लिए वो मान जाती है। फिर अविनाश शबाना भाभी को अपना नया नंबर भी भेज देता है। इसके बाद दबे होम मिनिस्टर की ओर से आरिफ से पूछता है कि अविनाश कहाँ है, लेकिन आरिफ उसे ठीक से जवाब नहीं देता और कहता है कि यदि मैंने तुम्हें अविनाश के बारे में बताया तो पहले वो मुझे मारेगा और फिर तुम्हें, लेकिन अब अविनाश तुम्हारी सोच से काफ़ी बड़ा हो गया है, उसने विदेश में जाकर ट्रेनिंग ली है और अब वो ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा भी है जो किसी भी बड़े आतंकवादियों को मार गिराते हैं। और यहाँ पर अविनाश का मिशन भी दिखाया जाता है जिसमें उसने बेहतरीन काम किया था और अपने साथी की जान भी बचाई थी, इसीलिए अब होम मिनिस्टर भी उसका कुछ नहीं कर सकते। इसलिए अविनाश तब तक कुछ नहीं करेगा जब तक तुम उसे उंगली नहीं करोगे। तो इस तरह से दबे उनकी बात को समझ जाता है। दूसरी ओर अविनाश ने CIA को सीरिया टेररिस्ट ग्रुप के बारे में मेल किया था, जिसके बाद CIA के एजेंट बर्ट रफेल अविनाश को कॉल करता है, लेकिन बर्ट रफेल को अविनाश की मेल पर विश्वास नहीं था। इसके बाद अविनाश आरिफ सर को कॉल करता है, जो बताते हैं कि दबे आया था जो झंडू होकर चला गया है। अब अविनाश कहता है कि अब CIA ने अपना सीरिया के लिए इंटरेस्ट दिखा दिया है, यानी अब वो हमें दोबारा कांटेक्ट जरूर करेंगे। इधर सीरिया में मकसूद को अविनाश के बारे में पता चल जाता है, इसीलिए वो फजल की फैमिली से उसके बारे में पूछताछ कर रहा था, लेकिन अविनाश के बारे में उनमें से कोई नहीं जानता था। अब अगले दिन मकसूद मोहसिन से मिलता है और फिर मोहसिन अपने प्लान के बारे में बताता है जिससे आतंक फैलेगा और वो इस्लामिक देश को वापस ले पाएंगे। लेकिन इस काम को मोहसिन खुद अपनी बीवी के साथ करना चाहता था। अब मकसूद मोहसिन से आलिया के पिता यानी इनायत खान के बारे में पूछने लगता है। इधर होम मिनिस्टर को अभी भी अविनाश से बदला लेने की खुजली लगी थी, क्योंकि अविनाश ने उसे एक थप्पड़ जो जड़ा था। क्योंकि अविनाश को नौकरी से निकाल देने के बाद भी होम मिनिस्टर शांत नहीं था। लेकिन अब दबे उसे अविनाश के बारे में बताता है कि अविनाश नौकरी छोड़ने के बाद इंग्लैंड में मर्सनरी के तौर पर ट्रेंड हुआ है, जो एक बिना वर्दी की फौज की तरह होता है। अविनाश घंटों में ही किसी भी देश में टीम खड़ी कर सकता है, इसलिए उससे पंगा लेना ठीक नहीं। इस समय उसे आपसे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो आपको तभी कुछ करेगा जब आप उसे उंगली करोगे। अब दबे बताता है कि जब भारत का एक एजेंट यादव को पाकिस्तान ने पकड़ लिया था, तब अविनाश ने पाकिस्तान के मेजर जनरल जलाल रजा को पकड़कर इंडिया को दिया था, जिसके लिए उसने काफी अच्छे पैसे भी लिए और साथ ही इंडिया को भी फायदा हुआ, और तभी से लोग उसे फ्रीलांसर के नाम से जानते हैं। इतना सुनने के बाद मिनिस्टर समझ गया था कि अविनाश को छेड़ना अब उसके लिए ठीक नहीं। अब मोहसिन को दिखाया जाता है जो अपनी बीवी आलिया से कहता है कि तुम्हारे पिता इनायत खान ने इस्लाम के लिए अपनी जान दी है। यानी मोहसिन आलिया को यह बताना चाहता था कि इनायत खान भी हमारे ही राह पर चल रहा था और अब आलिया को भी हमारा साथ देना चाहिए। फिर मोहसिन अविनाश की फोटो को दिखाकर पूछता है कि ये कौन है। तब आलिया बताती है कि ये मेरे पिता के दोस्त थे जिन्हें पुलिस से निकाल दिया गया था और फिर ये लंदन चले गए और उसके बाद क्या हुआ मुझे नहीं पता। अब आलिया चुपके से बाथरूम में जाकर अपनी मम्मी को फोन करती है। तब शबाना को बताना ही पड़ता है कि उसके पिता इनायत अब मर चुके हैं। ये सुनकर आलिया की हिम्मत टूट जाती है। फिर शबाना आलिया को अविनाश का नया नंबर दे देती है और कहती है कि अविनाश ही तुम्हें वहां से निकाल सकते हैं। अब मोहसिन मकसूद को आलिया वाली बात को बता देता है और इसके बाद आलिया नमाज के बाद वहां की टेररिस्ट एक्टिविटी को अपने फ़ोन में रिकॉर्ड कर लेती है, क्योंकि अविनाश ने ही उसे एविडेंस के तौर पर आलिया से ये सब रिकॉर्ड करने के लिए कहा था। अब मोहसिन अपना प्लान सभी लोगों को बताता है कि कैसे वो तबाही मचाने वाला है जिससे वो इस्लामिक स्टेट को वापस ले सकेंगे। लेकिन मोहसिन का बड़ा भाई खालिद कहता है कि ये काम वो और उसकी पत्नी करेंगे। अगले सीन में सीबीआई का एक ऑफिसर राधा बख्शी नाम की ऑफिसर से बात करता है कि फ्रीलांसर एक परिवार के बारे में बात करके उन्हें क्या बताना चाहता है। अब राधा बख्शी बताती है कि इस परिवार का एक आदमी पायलट है जिसका नाम समीर है और मोहसिन की पूरी फैमिली सीरिया में शिफ्ट हो चुकी है और शायद ये लोग टेररिस्ट के साथ जुड़ चुके हैं। और इन सब का जवाब जानने के लिए राधा बख्शी अविनाश से कॉल करके मीटिंग फिक्स कर लेती है। अब अविनाश शबाना को फोन करता है तो शबाना बताती है कि वो लोग अब तुम्हारे बारे में जान गए हैं और आलिया को भी अपने पिता इनायत खान की मौत के बारे में पता चल गया है। अब अविनाश कहता है कि तुम आलिया को हिम्मत देती रहो और फिर शबाना आलिया के भेजे गए वीडियो को अविनाश को भेज देती है। अब मोहसिन के परिवार वाले कहीं जाने की बात कर रहे थे। फिर आलिया पूछती है कि कहाँ जा रहे हो, फिर उसे बताया जाता है कि वो रक्का में जा रहे हैं। इसके बाद अविनाश CIA के एजेंट मार्क और राधा बख्शी से बताता है कि ISI के यहाँ से जो उसे ये सारी जानकारी दे रही है उसकी जान खतरे में है, इसीलिए हमें आलिया को वहाँ से किसी भी तरह निकालना होगा। लेकिन CIA वालों को केवल अपने पायलट की ज़्यादा फिक्र थी, क्योंकि उस पायलट के पास USA की कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन थी। इसके बाद फरहत खाला आलिया की मां शबाना को धमकी देती है कि आलिया अब घर वापस नहीं आ पाएगी और अविनाश को भी कह दो कि आलिया को वापस लाने की बेकार की कोशिश ना करे। लेकिन शबाना गुस्सा होकर उसे वहां से भगा देती है। इधर आरिफ खान के घर IP officer Raghuvendra आता है और दूसरी ओर आलिया अविनाश को कॉल करती है और यहीं पर इस सीरीज का तीसरा एपिसोड खत्म हो जाता है। इसके बाद एपिसोड 4 की शुरुआत में अविनाश आलिया को बताता है कि तुम्हें हिम्मत से काम लेना होगा, तभी तुम खुद को वहां से निकाल पाओगी और CIA भी तुम्हारी मदद करेगी। तुम्हें बस ISI की जानकारी CIA को देनी होगी, बदले में वो तुम्हें वहां से निकाल लेंगे अपनी US force के जरिए, जिसकी डील अविनाश ने उनसे पहले ही कर ली थी। इधर रघुवेंद्र आरिफ से कुछ सवाल करता है, लेकिन आरिफ उसे बाहर का रास्ता दिखा देता है और कहता है कि पहले वारंट लेकर आओ फिर सवाल करना। इसके बाद आरिफ अविनाश को बताता है कि CIA केवल पायलट को मारने की सोच रही है, अगर आलिया को बचाना है तो हमें ही कुछ करना होगा। इसीलिए अविनाश कहता है कि वो प्लान बी रेडी रखेगा। और फिर अविनाश कहता है कि आलिया की मां शबाना पर भी कुछ सुरक्षा का इंतजाम करना होगा। फिर आरिफ बताता है कि रघुवेंद्र तुम में ज़्यादा ही इंटरेस्ट ले रहा है। और इसके बाद अविनाश अपने साथी कैप्टन बैराग को फोन करता है और जल्द ही उससे मिलने के लिए कहता है। इधर आलिया को काफी कुछ सहन करना पड़ रहा था क्योंकि मोहसिन अब उसके साथ जबरदस्ती करने लग गया था। अब आलिया अविनाश को बताती है कि मोहसिन ISI के अकाउंट और इलीगल फंडिंग को देख रहा है, क्योंकि अब मोहसिन वहां पर CA था और मोहसिन के सभी भाई हथियारों की ट्रेनिंग ले रहे हैं और ये सभी लोग रक्का में जाने वाले हैं। लेकिन आलिया अभी भी ये नहीं जानती थी कि आखिर ये लोग रक्का में क्यों जा रहे हैं। अब अविनाश अपने दोस्त से मिलकर ISI के तेल इकोनॉमी के बारे में पूछता है तो वो बताता है कि ISI अपने लोगों को ही तेल बेचता है, बाकी का तेल वो बाहर के कुछ लोगों को ही बेचता है। अब अविनाश कैप्टन बरार से उनका रूट यानी आने जाने का रास्ता पूछता है, जिसके जरिए बरार चुपके से ISI से तेल खरीदकर अपनी कंट्री में ले आता है। इसके बाद अविनाश अपने एक और दोस्त विल्सन से बोलता है कि उसे एक 21 साल की लड़की का नकली पासपोर्ट, वीजा सब कुछ रेडी करवाना होगा और उसे एक डुप्लीकेट लड़की का भी जुगाड़ करना होगा जो बिल्कुल आलिया जैसी ही दिखती हो। उसके बाद अविनाश एक ट्रोजन फाइल यानी एक ऐसा प्रोग्राम जिसे दूसरे के सिस्टम में डालते ही उसका एक्सेस आप अपने हाथों में ले सकते हैं, आलिया के फोन पर भेजता है और उसे कहता है कि इसे किसी भी तरह से मोहसिन के सोशल अकाउंट पर भेज दो। अब दिन के समय में सभी औरतें कमांडर के साथ सब्जी लेने जाती हैं, तभी आलिया पासी के एक साइबर कैफे में जाकर अविनाश की भेजी गई फोटो को मोहसिन फजल को भेज देती है। इधर रघुवेंद्र अपने सीनियर से आरिफ को पकड़ने के लिए वारंट के बारे में कहता है, लेकिन वो सीनियर ऑफिसर रघुवेंद्र से कहता है कि आप आरिफ से अविनाश के बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं निकाल सकते, क्योंकि उसकी पहुंच काफ़ी बड़े लोगों से है और अगर पूछना भी पड़े तो तुम्हें प्यार से ही पूछना पड़ेगा। तो इस वजह से अब रघुवेंद्र भी शांत हो जाता है। इसके बाद अविनाश एक आदमी से मिलता है जो एक रेस्टोरेंट को चलाता है और वो माल को एक देश से दूसरे देश में भेजता रहता है, साथ ही इलीगल रिफ्यूजी को एक देश से दूसरे देश में भेजता है। अब अविनाश उस आदमी से आलिया को सीरिया से बाहर निकालने के लिए कहता है, जिसके लिए वो मान जाता है, मगर उस काम को वो खुद नहीं करेगा बल्कि किसी मीडिएटर के जरिए वो काम होगा, क्योंकि इसमें जान का खतरा जो था। अब जैसे ही मोहसिन आलिया की भेजी गई फोटो को डाउनलोड करता है, अविनाश को मोहसिन के कंप्यूटर की सारी डिटेल मिल जाती है और ISI की खुफिया जानकारी भी उसे मिल जाती है। अब मोहसिन की फैमिली को उनके फोन भी मिल जाते हैं और इस बारे में जानकर अविनाश मोहसिन की फैमिली के सभी नंबर आलिया को अपने पास भेजने के लिए कहता है। अब अविनाश इन सभी डिटेल को CIA को दे देता है, जिसके जरिए वो लोग मोहसिन और उसके लोगों को ट्रेस कर पाएंगे। लेकिन अविनाश जान चुका था कि CIA को केवल पायलट की चिंता है, क्योंकि उसके पास USA की खुफिया जानकारी जो थी। लेकिन राधा बख्शी अविनाश को भरोसा दिलाती है कि वो आलिया को भी बचा लेंगे, क्योंकि उनकी डील हो चुकी है। अब मोहसिन की फैमिली वाले एक दूसरे से ऐसे गले मिलते हैं मानो कि वो आखिरी बार गले मिल रहे हों, और अंत में होता भी वैसा ही है, क्योंकि इसके बाद ये चारों लोग रक्का में पहुंच जाते हैं और रास्ते में मोहसिन का भाई खालिद और उसकी बीवी उतर जाते हैं, क्योंकि आज वो कुछ बड़ा करने वाले थे, इसलिए आज ये दोनों सुसाइड बॉम्बर बनकर आए थे और फिर अल्लाहू अकबर बोलकर अपने आप को ब्लास्ट कर लेते हैं, जिसकी वजह से पूरी बिल्डिंग तबाह हो जाती है, जिसमें काफ़ी लोग मारे जाते हैं। और मोहसिन इनकी वीडियो दूर खड़ा होकर बना रहा था, जिसे आलिया भी देख लेती है, जो काफ़ी डर जाती है। जिसके बाद इस सीरीज का चौथा भाग यहीं पर ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों, अगर आपने इस सीरीज़ को नहीं देखा है तो आपको ये सीरीज़ ज़रूर देखनी चाहिए, ताकि आपको भी पता चल सके कि ISI के लोग कितने खतरनाक होते हैं और आपको ये जानकारी मिल सके कि कहीं आप भी तो उनके चंगुल में नहीं फंस रहे हो। और दोस्तों, यदि लोकेशन की बात करें तो इस फिल्म में लोकेशन काफ़ी शानदार दिखाई गई है और लोगों की एक्टिंग भी काफ़ी अच्छी है। और दोस्तों, अगर आपको मर्डर पर कोई बेहतरीन सस्पेंस वाली कहानी सुननी हो या देखनी हो तो उसकी कहानी का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है और इसका नाम है जाने जान। दोस्तों, जब आप इस कहानी को सुनोगे तो आपको मज़ा ही आ जाएगा। और दोस्तों, freelancer सीरीज़ का अगला भाग जल्द ही आने वाला है, जिसका मैं जल्द ही एक्सप्लेनेशन भी कर दूंगा। तो दोस्तों, ऐसी ही और मज़ेदार कहानियाँ सुनने के लिए आप इस चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, हम मिलेंगे किसी नई फिल्म की नई कहानी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, शुक्रिया, शब्बा खैर।